सागर जिले के रहली मामले में वीडियो के अधार पर पुलिस ने बड़ी कारवाई की है इसमें कुछ लोगों पर नाम जद और करीब 80 अग्यात लोगों पर मामला दर्ज किया गया है वहीं जिन वाहनों में तोड़ फोड़ की गई थी उनमें से एक वाहन में हत्यार भी मिले है जिस पर आम्स एक्ट के तहत एक अलग से मामला दर्ज किया गया है दनिश्क में हमारे गहनों से सिर्फ हमारा नाम नहीं एक देड़ सो साल पुराना सरनेम भी तो जुड़ा है टाटा का तनिश्क और टाटा प्रड़क्ट उसको आधार बना कर उसमें जो भी नए सक्ष और तथ्य आ रहे हैं उसके हिसाब से आगामी कारवाई की जाएगी एक कार से वहां अतियार बरामद हुए थे उसमें प्रिथक से मामला दर्ज किया क्या है राज्य सबास आंसर प्रटवान में है जो जी जिंदी आये थे कॉंगर्स पार्ड़ी की उसके संबद में दिया गया था उसमें जो थाना इस्टर पर फैयार की थे उसके फैयार लपार्ट बनाया है और उस ग्यापन के आधार पर जो भी नए साल और तत्यार है उसके आधार पर आगा में जांच करकी कारवाई की जाई थे कुछ लोगों के जो गाड़ियां पॉड़ी गए थी उसमें से कुछ हतियार बरामद हुए हैं तो कि लोगों को चिन्यत किया और कि लोगों पर कारवाई की गई है वो जो फियार बरामद हुए थे जिस वहां से बरामद हुए थे उसमें प्रथक से फाई आधार दर्च की गई हैं कि क्योंकि यह भीड़वार थी अनेंज़ित भीड़वार थी तो इसमें 1780 के आसपास की संक्या देख रही है इसको फाई आधार नहीं है अधियार हुई है कुछ उसमें छे लोग नांदन हैं वाकि सब तरश सी अध्याद हैं पहचान की जा रही है नए साथ शुदू आये जाए हुआ हुआ है गढ़ा कोटा से रवी सोनी सागर टीवी न्यूज तनिश्क प्रिजेंस दे बेस्ट कमबो और एवर पाये गोल जूलरी के मेकिंग चार्जेस और डायमेंड जूलरी की वाल्यू पर 25% तक की छूट और साथी अपने पुरानी गोल जूलरी के एक्सचेंज पर 100% वैल्यू तो आज ही अपने नस्दी की तनिश्क स्टोर जाएए तनिश्क अचाचा प्राजाप्ट